अब हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पे डिस्कस कर लेते हैं। एक कंपनी है और कंपनी ना अपने शेयर का फेस वैल्यू रखती है। शेयर का क्या रखती है? फेस वैल्यू। और जनरली कंपनी अपने शेयर का वैल्यू दस रुपए रखती है, एक रुपए रखती है या सौ रुपए रखती है, जो भी व्हाट एवर कंपनी की इच्छा है और जो उसके मन में है वो रख रहा है। और ज़्यादा से ज़्यादा कंपनी का फेस वैल्यू एक ही रहता है, दस रुपए। आपने सवाल भी इसलिए जितने ज़्यादा से ज़्यादा किए होंगे वो कौन से किए होंगे सर? दस रुपए वाला। कंपनी एक शेयर का प्राइस दस रुपए, लेकिन आप शेयर मार्केट में जाओ तो मैं आपको किसी का भी शेयर का प्राइस याद हो तो शायद जैसे मैं बात करूँ एसबीआई का, तो इसका शेयर का प्राइस है छह सौ रुपए। रिलायंस का मैं एक बार दिखाई देता हूँ ताकि आपको विश्वास भी हो जाए। एसबीआई का प्राइस देख रहे थे ना, एसबीआई शेयर प्राइस आ गया, आ गया, ये देखिए पाँच सौ चौरानवे रुपए का प्राइस है, यानी 600 के अप्रॉक्स, वो घटता बढ़ता रहता है, ठीक है। और भी देखना चाहते हो तो आप देख सकते हो, ऑल्दो किसका देखना है और देख लेते हैं किसी नामी कंपनी जो आपको पता हो, क्या है, रिलायंस का है ना, रिलायंस शेयर प्राइस सर पच्चीस सौ, चौबीस सौ पिछहत्तर, यानी आज इक्यावन रुपए तो नीचे आ गया, शायद शेयर बाजार नीचे रहा होगा तो इसलिए इसका पच्चीस सौ रुपए। यानी सर एक बात तो इससे आपको समझ में आ गया कि शेयर का प्राइस तो 600 और 700 भी है, लेकिन आप तो कहते हो दस रुपए। हमें अगर आज रिलायंस का शेयर खरीदना है तो कितने का खरीदना पड़ेगा? लगभग पच्चीस सौ। एसबीआई का खरीदना है तो कितने का खरीदना पड़ेगा? लेकिन सर फेस वैल्यू तो कितना है? दस है। समझ में आई बात? और मैं ये कहता हूं कि ये आज 600 है, हो सकता है कल के दिन ये 400 हो जाए, हो सकता है ये कल के दिन एक हजार रुपए हो जाए, ये भी पॉसिबल है। एसबीआई का शेयर मैंने साठ रुपए भी देखा हुआ है और आज मैं 600 भी देख रहा हूं। रिलायंस का शेयर मैंने 500 भी देखा हुआ है, आज मैं 2500 भी देख रहा हूं। तो ये शेयर मार्केट का फ्लक्चुएशन होता रहता है। सर बताना क्या चाहते हैं आप, टोटल मिला के ये बताइए। मैं ये कहना चाहता हूं कि कंपनी अपने जो शेयर्स का प्राइस है ना खुद डिसाइड करता है। शेयर का प्राइस कंपनी खुद डिसाइड करता है कि मेरे शेयर का प्राइस एज पर वैल्यूएशन कितना होना चाहिए। वैल्यूएशन का मतलब क्या होता है सर? मान लेते हैं मेरा एसेट्स है पांच करोड़ या पचास लाख रुपए का, और नंबर ऑफ इक्विटी है मेरा जो मान लेते हैं वो है मेरा एक हजार रुपए का। तो अगर मेरा पचास, आज मैं कंपनी बर्बाद भी हो जाऊं तो पचास लाख रुपए का एसेट्स है और एक हजार लोगों में बट जाएगा ये, यही होगा। ऑनर कौन होते हैं? इक्विटी शेयर होल्डर, बच जाएगा। तो एक शेयर होल्डर के हिस्से में कितना जाएगा मोटा मोटी देखें तो पांच सौ रुपए, पांच सौ जाएगा, पांच हजार जाएगा, पांच सौ रुपए कितना जाएगा? यानी मैं आज बर्बाद भी हो जाऊं, मैं कंपनी बंद भी कर दूं, तो आपको पांच सौ रुपए तो मिलना तय है। तो मेरे शेयर का वैल्यू जो डिसाइड होना चाहिए कितना होना चाहिए? पांच सौ से नीचे मैं बेचूंगा ही नहीं। तो जब आप एज एन इन्वेस्टर कंपनी में इन्वेस्ट करोगे, मैं बोलूंगा भैया मेरा शेयर का फेस वैल्यू दस है, लेकिन मैं बेचूंगा आपको चार सौ रुपए में। मेरा शेयर का प्राइस कितना है, फेस वैल्यू दस, बेचूंगा चार सौ में। आप कैलकुलेशन करोगे भाई कंपनी डूब जाए, आप बहुत बुरा बुरा सोचोगे कंपनी के बारे में, तब भी आपको कितना मिल जाएगा? पांच सौ रुपए तो आपके जेब में आ ही जाएंगे। लेकिन कंपनी कितने में ऑफर कर रहा है? चार सौ। तो आप अंदाजा लगाओगे कंपनी कम वैल्यूएशन पे शेयर को ऑफर कर रहा है तो ले लो, ये कंपनी आगे जाएगा। तो इस तरीके से कुछ डिसीजन लिए जाते हैं, कभी भी फेस वैल्यू पे नहीं किया जाता इशू। और कई बार कंपनी की रेपुटेशन ही इतनी नहीं है, मान लेते हैं कि नंबर ऑफ शेयर्स भी कितने हैं सर इसके, पचास पांच लाख हैं, तो एक शेयर का प्राइस क्या हुआ? दस रुपए। वैल्यूएशन में आपको कितना मिल रहा है? दस रुपए। और आप आगे चल के अगर उससे लेना भी चाहते हो तो आप बीस रुपए में बेचेगा तो नहीं लोगे। यानी सर मैं सिंपल सी बात आपको यह बताना चाहता हूं कि company can be share issue more than the face value, और वो उसके वैल्यूएशन पे डिपेंड करता है। तो कंपनी ना जब आपका सिक्योरिटी प्रीमियम, सिक्योरिटी प्रीमियम का मतलब होता है, प्रीमियम का मतलब क्या होता है? एक्स्ट्रा, कि when company issue share more than face value, more than face value, तो उसे बोलते हैं प्रीमियम। तो क्या सर कंपनी डिस्काउंट पे भी इशू कर सकता है शेयर? यानी दस का शेयर है और उसका वैल्यूएशन डिक्रीज हो रहा है तो क्या वो आठ रुपए पे करेगा? तो गवर्नमेंट ने पहले ये था, अब गवर्नमेंट ने इसको बैन कर दिया है। बोला कि कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं जो अपने शेयर्स को शेयर बाजार में लाने के लिए सस्ते में पब्लिक को दे, और जो अनएजुकेटेड इन्वेस्टर है वो शायद इस सस्ते वाले शेयर को खरीदने में ज्यादा इंटरेस्ट दिखाए और उनका पैसा बर्बाद हो जाए। तो लॉ ने इसको मना कर दिया कि भैया आप कभी भी शेयर्स को सस्ते में इशू नहीं कर सकते फेस वैल्यू से, और फेस वैल्यू से सस्ते को बोला जाता है डिस्काउंट।
यानी फेस वैल्यू से ऊपर होगा तो क्या होगा? प्रीमियम। फेस वैल्यू से नीचे होगा तो क्या होगा? डिस्काउंट। दस वाला शेयर है, मैं बोलता हूँ मैं तो पंद्रह का बेचूँगा, तो किस पे बेच रहा हूँ? एट प्रीमियम। दस वाला शेयर है, मैं बोलता हूँ आठ रुपए का, तो ये डिस्काउंट है, लेकिन मैं कर ही नहीं सकता ये। समझ रहे हो बात? ये मैं कर ही नहीं सकता। तो इसका मतलब सर मैं क्या दस रुपए वाले फेस वैल्यू के लिए क्या मैं एक हजार का बेच सकता हूँ शेयर? बिल्कुल एक हजार का बेच सकते हैं। मैं सिंपल सी बात करूँ ना तो दस रुपए वाला शेयर ना पचास हजार रुपए का भी बेच सकते हो, आपकी इच्छा है। सर ऐसा कोई शेयर है क्या पचास हजार? इंटरेस्टिंग है, मैं दिखा देता हूँ आपको। एक सबसे बड़ा जो शेयर मैंने 2008 में लिया था, इसे छह हजार रुपए का एक शेयर, एम आर एफ 2008 में लिया था, आज देखिए कितने का है ये एक शेयर का प्राइस। तो 2008 में था ये छह हजार रुपए का, आज इसका प्राइस है एक शेयर का कितना? नब्बे हजार रुपए। सिर्फ एक शेयर का प्राइस है नब्बे। आप ज्यादा डिटेल में जाएँगे ना तो इसका फेस वैल्यू आपको एक रुपए मिलेगा, एक या दस रुपए होगा मेरे ख्याल इसका फेस वैल्यू, मैंने देखा नहीं है। तो आपका शेयर का प्राइस कितना हो सकता है? नो लिमिट सर, कोई लिमिट नहीं है। तो मैं बस ये समझाना चाहता हूं कि प्रीमियम का कितना आगे तक जाएँगे कोई लिमिट नहीं है। कंपनी कहती है सर, कंपनी कहती है भाई, सॉरी लॉ क्या कहता है? लॉ कहता है भाई कंपनी, लॉ कहता है कि कंपनी तुम अपने शेयर को इशू करो, और जब कंपनी ने पूछा भैया कितने का इशू करें, तो लॉ मेकर ने कहा भैया दस रुपए से ऊपर पे तुम्हारी मर्जी है तो करो, लेकिन नीचे मत कर देना। कंपनी ने पूछा सर दस रुपए से ऊपर कितना, बोला तुम्हारी इच्छा है, दस का सामान आप ग्यारह में बेचो, दस का सामान आप हजार में बेचो, दस का सामान आप कितने का बेचो, पचास हजार में बेचो, ये तुम्हारी इच्छा है सर, ये तुम्हारी इच्छा है जितने का भी बेचो। मतलब सर हम दस रुपए का सामान अनलिमिटेड रुपए में इशू कर सकते हैं। लॉ मेकर यानी गवर्नमेंट ने बोला जी सर आप इसे अनलिमिटेड में इशू कर सकते हो, लेकिन एक बात का ख्याल रखना, एक बात का ध्यान रखना कि दस रुपए का सामान अगर आप पंद्रह रुपए में बेच रहे हो ना, तो आपने शेयर होल्डर से एक्स्ट्रा कितना लिया? पांच रुपए। आप ऐसा क्यों कर रहे हो, एक्स्ट्रा पांच रुपए ले रहे हो? उसने बोला हमें कंपनी के ग्रोथ एक्सपेंशन के लिए जरूरत है इसलिए ले रहे हैं, या हमारी मर्जी है इसलिए ले रहे हैं। लॉ मेकर कहता है कि आप दस रुपए को तो यूज कर सकते हो, और ये आपके मन के ऊपर डिपेंड है कहां करोगे, और ये हमारे मन के ऊपर है आप कहां करोगे। यानी ये जो एक्स्ट्रा पैसे ले रहे हो ना, इसको यूज करने के लिए आपको परमिशन लेना पड़ेगा किससे सर? लॉ से। इसको यूज करने के लिए परमिशन लेना पड़ेगा किससे? यानी share can be issue at par और share can be issue at premium, और प्रीमियम के केस में कितना होगा? प्रीमियम के केस में कितना होगा?
यार आपको शेयर खरीदने की पड़ी हुई है अभी, यहाँ देख लो शेयर का चल रहा है। शेयर का नाम भी बता दो, मार्केट में इन्वेस्ट भी समझा दो। इनकी अपनी कहानी चल रही है यहाँ तो। भाई आप ग्रुप में बातें कम किया करो। तो मेरा क्या कहना है कि बड़ी सिंपल सी बात है कि शेयर को जो इशू है ना वो फेस वैल्यू से ऊपर पे कर सकते हैं, जिसको हम क्या बोलेंगे, प्रीमियम पे। अब ये प्रीमियम यानी मैंने क्या समझाया अभी कि आप दस रुपए वाले शेयर को आप पंद्रह में बेच सकते हो, और जो आपने एक्स्ट्रा लिया है, जो आपने एक्स्ट्रा लिया है वो कितना एक्स्ट्रा लिया है, पांच रुपए। इस पांच रुपए को हम बोलेंगे सिक्योरिटी प्रीमियम। और ये पांच रुपए आपके बैंक खाते में जरूर आएंगे, लेकिन आप इस पांच रुपए का इस्तेमाल नहीं कर सकते, लॉ मेकर ये कहता है। तो इसका मतलब सर इस पैसे को लेने का फायदा क्या हुआ जब हम इस्तेमाल ही नहीं कर सकते? लॉ मेकर कहता है कि इसको इस्तेमाल करने के लिए मैं मना नहीं कर रहा, लेकिन मैं एक सेक्शन लिखता हुआ जाता हूं, सेक्शन 52 सबसेक्शन 2, सेक्शन 52 सबसेक्शन 2, मैंने कुछ जगह परमिशन दे रखी है, अगर आपको ये खर्चने हैं पैसे पांच रुपए तो जहां पे मैंने बताया हुआ है उन्हीं जगहों पे आप खर्च कर सकते हो, उसके अलावा कहीं भी नहीं खर्च कर सकते। अगर आपको इसके अलावा कहीं भी खर्च करना है तो कानून कहता है, लॉ कहता है, गवर्नमेंट कहता है, पहले मेरे पास एप्लीकेशन दीजिए, मुझे बताइए कि इसके अलावा आप कहां खर्च कर रहे हैं और क्यों खर्च कर रहे हैं, और मैं अगर इससे सहमत होऊंगा तो मैं आपको परमिशन अलाउड करूंगा, अदरवाइज नहीं अलाउड करूंगा। तो वो कौन-कौन से जगह पे बोला, पहला पॉइंट बोला fully paid, fully paid bonus issue, दूसरा पॉइंट बोला राइट ऑफ या रिटर्न ऑफ प्रिलिमिनरी एक्सपेंस और अंडरराइटर कमीशन। तीसरा पॉइंट रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर। चौथा point security premium payment on redemption of debenture. मैं डिबेंचर को शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल पीएसएच कर दिया मैंने, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। पांचवा पॉइंट बोला buy back, buy back of share. बोला भाई ले, मैंने तेरे को पांच पॉइंट बता दिया है, इस पांच पॉइंट पे तू खर्च कर ले और इसके अलावा कहीं खर्च करने से पहले मेरे से परमिशन और मेरी सहमति बनी तो खर्च कर पाएगा या तो नहीं कर पाएगा। पहला पॉइंट लिखा बोनस शेयर। बोनस शेयर मतलब तू अपने शेयर होल्डर से एक्स्ट्रा पैसा ले रहा है ना, और उसी को तू फ्री में और भी शेयर देना चाहते हो तो अलाउड है, इसमें से ही आप खर्च कर लो। दूसरा कहता है प्रिलिमिनरी एक्सपेंस या फिर अंडरराइटर कमीशन। प्रिलिमिनरी एक्सपेंस कौन से होते हैं? बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले जो खर्चे होते हैं उसे बोलते हैं प्रिलिमिनरी एक्सपेंस। सवाल आता है सर बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले कोई ख-, क्यों खर्चा करेगा? आपको याद होगा मेरे कंपनी को रजिस्ट्रेशन करने से पहले मैंने कुछ डॉक्यूमेंट बनाए थे, याद होगा क्या डॉक्यूमेंट बनाए थे? ये सारे डॉक्यूमेंट, इसके क्या पैसे नहीं लगे होंगे? लगे होंगे। ये सारे डॉक्यूमेंट बना के आरओसी को पास जमा के आरओसी ने बोला जा तेरी कंपनी रजिस्टर्ड नहीं होगा। कंपनी तो बना नहीं, लेकिन खर्चा हो गया। तो ऐसे खर्चे को बोलते हैं प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, यानी कंपनी बनने से पहले। अगर आरओसी बोल भी देता है कि तेरी कंपनी बन गया, तो एक महीने बाद बोल रहा है ना तेरी कंपनी बनी, एक महीने पहले तो हम खर्चा करके बैठ गए। तो ऐसे खर्चे को क्या बोलते हैं हम? Preliminary expense. Sir underwriter commission क्या होता है? एक यहाँ पे डर मैंने बताया था, और डर ये था सर 90%, अगर 90% से कम आप अपने शेयर बेचोगे तो ऐसे सिचुएशन में आपकी कंपनी का शेयर इशू नहीं होगा। तो हम क्या करते हैं, एक ठेकेदार ढूंढते हैं, कोई मेरा शेयर बिकवाने का ठेका ले लो। और क्यों मैं ठेकेदार ढूंढ रहा हूं? ताकि मेरा सारा शेयर बिक जाए। मैंने ठेकेदार को बोला भाई मेरी कंपनी के शेयर बेचेगा? उसने बोला हाँ बेचूंगा, मैं 1% कमीशन लूंगा। मैंने बोला ठीक है भाई तेरे को 1% कमीशन है, जा मेरी कंपनी के 5 लाख शेयर बेच दे। ठेकेदार वापस आता है और बोलता है सर आपकी कंपनी के शेयर तो बड़े घटिया निकले, 5 लाख क्या 5000 शेयर भी नहीं बिके।
मैं बोलूँगा भैया तूने गारंटी लिया था पूरे शेयर बिकवाएगा, अब तेरी ज़िम्मेदारी है तू खरीद और मुझे तो पूरे पैसे दे। मैं तो जाके गवर्नमेंट को बोल रहा हूँ मेरे पाँच लाख शेयर पूरे बिक गए और एक परसेंट के हिसाब से कमीशन पकड़। तो जो ठेकेदार मेरी कंपनी के शेयर को बिकवाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है उसको बोलते हैं अंडर राइटर। और ये ठेकेदार बैंक होते हैं बेसिकली, जैसे कि आपका आईसीआईसीआई बैंक है, स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक है, एसबीआई, सभी बैंक इस तरीके का काम करती है। उनका काम ही इस बेस पे चलता है, कमीशन के बेस पे। उनके पास इतना सारा पैसा होता है कि कभी शेयर ना बेच पाए तो वो क्या करते हैं कि वो अपने तरफ से पैसे दे देते हैं, हालाँकि शेयर लगभग लगभग सभी बिक जाता है। तो उसको क्या बोलते हैं सर? अंडरराइटर कमीशन। तीसरा पॉइंट है redemption of debenture. Redemption of debenture का मतलब क्या है? हम आपसे पैसे दो वे में ले सकते हैं। एक तो हम आपसे शेयर इशू करके पैसे ले सकते हैं जिसको ज़िंदगी भर नहीं लौटाना। दूसरा कर्जे के रूप में ले सकते हैं जिसे बोलते हैं डिबेंचर या बॉन्ड। गवर्नमेंट कहता है जब तुम्हें कर्जा लोगे ना किसी से, तो अगर उससे आप ये बोलोगे ना तुम्हारा कर्जा ज़िंदगी भर नहीं लौटाएँगे तो तुम्हें कभी देगा नहीं वो। तो इसलिए हम एक रूल बना रहे हैं, जब कभी भी किसी से कर्जा लो तो आपको 20 साल से पहले पहले उसके पैसे लौटाने होंगे। तो जब मैंने आपसे कर्जा लिया तो मैं बोलूँगा इशू ऑफ डिबेंचर, और जैसे ही आपके पैसे मैं लौटाने के लिए जाऊँगा तो उसे बोलूँगा रिडम्पशन ऑफ। तो रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर जब करोगे तो पैसा चाहिए ना आपको, तो ये पांच रुपए का इस्तेमाल कर सकते हो। मैंने पांच रुपए एग्जाम्पल लिया, ये पांच सौ करोड़ भी हो सकता है। उसके बाद क्या कहता है, security premium payment on redemption of debenture. मैंने आपसे सौ रुपए उधार लिए और मैंने बोला मैं एक सौ पांच रुपए रिटर्न करूँगा, यानी अब मैं आपको प्रीमियम वापसी कर रहा हूँ डिबेंचर होल्डर का, तो उस प्रीमियम को पेमेंट करने के लिए भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बाय बैक ऑफ शेयर्स, मेरे मार्केट के अंदर शेयर्स पड़े हुए हैं और मैं चाहता हूं अपने शेयर को मैं खुद ही खरीद लूँ। लॉ के हिसाब से ये हमारा नहीं होता, हम खरीद नहीं सकते, लेकिन हम चाहते हैं कि हम खुद ही खरीद लें, तो कुछ एक्सेप्शन केस में खरीदा जा सकता है, उसे बोलते हैं बाय बैक ऑफ शेयर। और मजे की बात है, जितने भी ये शेयर, जितने भी ये टॉपिक्स देख रहे हो ना, ये सारे आपके bcom सेकंड ईयर का जो फोर्थ सेमेस्टर में सारे एक अलग अलग चैप्टर बनेंगे और हर किसी में से एक एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। बोनस शेयर आपका अलग चैप्टर है sir, security premium redemption of preference share अलग चैप्टर है, बाय बैक आपका अलग चैप्टर है, और आपका रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर एक अलग चैप्टर है। ये अभी कुछ टाइम के बाद ये सारे चैप्टर में कन्वर्ट हो जाएँगे और पूरा पूरा चैप्टर आपको करना पड़ेगा, तो वहाँ पे भी आपको ध्यान रखना होगा। सर रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर एक बार फिर से बता दो। रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर होता है जब कभी भी मैं, अब डिबेंचर वाला चैप्टर आएगा तो बहुत क्लियर हो जाएगा। मैं आपसे पैसे उधार माँगता हूँ, उधार माँगता हूँ और आपने मुझे उधार दिया और एक परसेंटेज पे दिया और मैंने एक कोई डॉक्यूमेंट दे दिया तो उसे बोलेंगे डिबेंचर मैंने इशू कर दिया। और जब मैं आपके पैसे लौटाऊँगा तो वो कागज मैं आपसे ले लूँगा, तो जब कागज लेंगे तो क्या बोलेंगे, रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर हो गया। यहाँ कोई दिक्कत यहाँ तक बताइए, यहाँ तक कोई परेशानी?
नहीं। डिबेंचर एक लोन होता है, बच्चे बता रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब। कोई दिक्कत यहां तक? क्लियर? तो आज की क्लास हम यहीं तक रखते हैं। अगली क्लास के अंदर हम सिक्योरिटी प्रीमियम को कैसे एंट्री के अंदर करते हैं और एडवांस के तो कर लिया, अब कॉल्स इन एरियर और एडवांस को मिक्स करके पूरा पार्ट खत्म कर लेंगे अगली क्लास के अंदर। तो आज की क्लास को यहीं पे खत्म करते हैं, अगली क्लास में हम आगे करेंगे, ठीक है।